इस वीडियो में हम ये सीखेंगे कि YouTube के लिए power पॉइंट से वीडियो कैसे बनाई जाती है, इसको यहाँ पे सीखेंगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम यहाँ पे power पॉइंट को ओपन करेंगे। ये power पॉइंट को ओपन किया। ओपन करने के बाद यहाँ पे प्रेजेंटेशन को ओपन करेंगे। ये power पॉइंट के प्रेजेंटेशन यहाँ पे ओपन हो गई। यहाँ पे ये तीन स्लाइडें दी गई हैं। इन तीन स्लाइडों की हम यहाँ पे YouTube के लिए वीडियो बनाएंगे। तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, पहले इसका अगर ट्रांजैक्शन चेंज करना है तो हम यहाँ पे ट्रांजैक्शन पे जाएंगे और यहाँ पे जो भी यहाँ पे ट्रांजैक्शन लेना चाहते हैं, सपोज़ करो अगर ये ट्रांजैक्शन लेनी है तो इसको ले लेंगे, अगर ये लेनी है तो इसको लेंगे। यहाँ से कोई भी हम ट्रांजैक्शन यहाँ से चूज़ करेंगे। जैसे सपोज़ करो हमने ये ट्रांजैक्शन यहाँ पे ली। लेने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे अगर साउंड सेट करनी है तो हम साउंड भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अगर नहीं करनी है तो हम यहाँ पे नो साउंड पे क्लिक करेंगे, यहाँ से साउंड नहीं आएगी। इसके बाद यहाँ पे ड्यूरेशन हम सेट करेंगे कि कितना ड्यूरेशन इसका होना चाहिए, तो इसको हम कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे ऑन माउस क्लिक इसको अनचेक ही रहने देंगे। इसके बाद इसको यहाँ पे अप्लाई टू ऑल करेंगे कि ये जो हमने ट्रांजैक्शन यहाँ पे अप्लाई की ये सभी स्लाइडों के लिए अप्लाई हो जाए, तो हम यहाँ पे अप्लाई टू ऑल पे क्लिक करेंगे। तो इससे क्या होगा, ये ट्रांजैक्शन सभी के लिए अप्लाई हो जाएगी। इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसके बाद यहाँ पे स्लाइड शो टैब पे जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे रिकॉर्ड स्लाइड शो यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे दो ऑप्शन आ जाएंगे, रिकॉर्ड फ्रॉम करंट स्लाइड और सेकंड है रिकॉर्ड फ्रॉम बिगनिंग। तो हम यहाँ पे फर्स्ट पे क्लिक करेंगे, रिकॉर्ड फ्रॉम करंट स्लाइड यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद record slide show dialog box यहाँ पे आ जाएगा। इसमें दो ऑप्शन आ जाएंगे, जिसमें कि स्लाइड एंड एनिमेशन टाइमिंग यहाँ पे दिया गया है, इसको भी चेक रखेंगे। इसके बाद सेकंड है narration ink and laser pointer, इसको भी यहाँ पे चेक रखेंगे, ये भी यहाँ पे चाहिए। इसके बाद स्टार्ट रिकॉर्डिंग यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये जो है यहाँ पे रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो ये देखो यहाँ पे रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गई है। अगर हम अगली स्लाइड में जाना चाहते हैं तो अगली स्लाइड पे जाने के लिए हम इस बटन पे क्लिक करेंगे। ये देखो इस बटन पे क्लिक किया। इस बटन पे क्लिक करने के बाद ये अगली स्लाइड यहाँ पे ओपन हो जाएगी, जहाँ पे ये दिया गया कि Google sheet and Microsoft Excel दोनों में अंतर क्या है।
इसके बाद फिर अगला हमने इसको ओपन करना है एनिमेशन, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो अगला यहाँ पे एनिमेशन आ गया। इसके बाद अगला एनिमेशन, फिर क्लिक किया इसके ऊपर अगला, इसके बाद फिर अगला, ये अगला एनिमेशन यहाँ पे ओपन हो गया। अगली स्लाइड यहाँ पे, फिर यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखो अगली स्लाइड यहाँ पे ओपन होके आ जाएगी। ये अगली स्लाइड यहाँ पे आ गई। तो इस स्लाइड में अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो जितना यहाँ पे लिखा हुआ है इसको हम यहाँ पे अंडरलाइन करें, तो यहाँ पे टूल दिए गए हैं। ये देखो यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद पहला यहाँ पे दिया गया है लेज़र पॉइंटर, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये लेज़र पॉइंटर यहाँ पे आ जाएगा। इससे भी हम बता सकते हैं। अगर ये नहीं चाहिए तो फिर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद है पेन, पेन को यहाँ पे लेंगे हम और यहाँ पे लेने के बाद ये देखो अंडरलाइन करना है तो यहाँ से हम इसको अंडरलाइन करेंगे। अगर ये इस कलर में नहीं करना है तो हम ये इस कलर को चेंज कर सकते हैं। जैसे ये कलर हमें और चाहिए, जैसे यहाँ से कोई भी कलर सपोज करो हमें ये पर्पल कलर चाहिए तो यहाँ पे क्लिक किया और ये देखो अब ये कलर यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। इसके बाद अगर यहाँ पे हाइलाइटर ये चाहिए तो यहाँ पे हाइलाइटर पे क्लिक करेंगे। ये देखो हाइलाइटर यहाँ पे आ जाएगा। ये हाइलाइटर यहाँ से भी हम बता सकते हैं, कुछ भी बताना हो तो। इसके बाद फिर यहाँ पे टूल पे क्लिक करेंगे। अगर इरेज करना है, ये जो कुछ भी इरेज, जैसे ये इरेज हाइलाइटर इरेज करना है तो यहाँ पे इरेज पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो हाइलाइटर यहाँ से चला जाएगा। इसके बाद फिर यहाँ पे टूल पे क्लिक करेंगे, erase all ink on slide, जितनी भी स्लाइड में इंक दी गई है सभी को इरेज करना है तो हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये देखो ये जितना भी होगा ये सारा यहाँ से इरेज हो जाएगा। यहाँ पे हमने क्लिक किया erase all ink on slide, यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे जितनी भी इंक यहाँ पे हमने अंडरलाइन की थी वो यहाँ से हट जाएगी। तो इस तरह से हम यहाँ पे बता सकते हैं इन टूल्स के ज़रिए कि हमने यहाँ पे क्या-क्या लिखा हुआ है। अगर अंडरलाइन करना है तो हम अंडरलाइन भी कर सकते हैं। तो इस प्रकार हम यहाँ पे टूल का यूज़ करके laser pointer, pen, highlighter, eraser किसी का भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद इस बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे अगली स्लाइड पे यहाँ पे चले जाएंगे, ये अगली स्लाइड यहाँ पे ओपन हो जाएगी। यहाँ पे कुछ हम बताना चाहते हैं तो यहाँ से बता सकते हैं। इसके बाद तो फिर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये तीन स्लाइडें पूरी होने के बाद यहाँ पे power पॉइंट का इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो जाएगा। इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ से फाइल टैब पे जाएंगे और फाइल टैब पे जाने के बाद यहाँ पे सेव एज क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ब्राउज पे जाएंगे और यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे हमने कहाँ पे फाइल को सेव करना है, यहाँ पे डेस्कटॉप में हम इसको सेव करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद फिर हम यहाँ पे फाइल का नेम लिखेंगे, जैसे यहाँ पे रोहित फाइल का नेम लिखा। ये नेम देने के बाद यहाँ पे सेव पे क्लिक करेंगे। सेव पे क्लिक करने के बाद फिर यहाँ से power पॉइंट को बंद करेंगे। power पॉइंट को बंद करने के बाद ये रोहित नाम की फ़ाइल यहाँ पे डेस्कटॉप में बन के आ जाएगी। ये फ़ाइल जो है ये केवल power पॉइंट में ही चलेगी, लेकिन अगर हम इसको किसी भी मीडिया प्लेयर में चलाना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, इस फाइल को वीडियो में कन्वर्ट करेंगे। तो इसको कैसे कन्वर्ट किया जाता है, इस फाइल को हम ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद फाइल टैब पे जाएंगे। फाइल टैब पे जाने के बाद एक्सपोर्ट पे जाएंगे। एक्सपोर्ट पे जाने के बाद यहाँ पे क्रिएट वीडियो पे जाएंगे। क्रिएट वीडियो पे जाने के बाद यहाँ पे फुल एच डी यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्रिएट वीडियो पे क्लिक करेंगे। क्रिएट वीडियो पे क्लिक करने के बाद फाइल का नेम देंगे रोहित वन। ये फाइल का नेम दिया। नेम देने के बाद सेव पे क्लिक करेंगे। सेव पे क्लिक करने के बाद ये नीचे जो power पॉइंट की फ़ाइल थी ये वीडियो में कन्वर्ट हो जाएगी। ये देखो यहाँ पे प्रोसेसिंग चली हुई है। यहाँ पे जब ये प्रोसेसिंग कंप्लीट होगी तो ये जो power पॉइंट की फ़ाइल थी ये वीडियो में कन्वर्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे ये प्रोसेसिंग यहाँ पे बंद हो गई है। अब हम इसको यहाँ से बंद करेंगे। बंद करने के बाद ये रोहित वन नाम की फ़ाइल यहाँ पे वीडियो फाइल यहाँ पे बन के आ गई है। यहाँ पे हम इसको प्ले करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद ये जो फाइल है यहाँ पे रेडी हो गई है। तो इस प्रकार हम ये YouTube वीडियो के लिए इसको अप्लाई कर सकते हैं।
तो ये देखो यहाँ पे रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गई है। अगर हम अगली स्लाइड में जाना चाहते हैं तो नीचे यहाँ पे टूल आ जाएंगे, ये आगे करने।
तो इस तरह से हम YouTube के लिए power पॉइंट से वीडियो बना सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने सीखा कि power पॉइंट की फ़ाइल को कैसे वीडियो में कन्वर्ट किया जाता है, इसके बारे में सीखा। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।